नमस्ते दोस्तों। भूख से परेशान होकर एक महिला ने अपने पांच बच्चों को गंगा में डुबो करके मार दिया। कितनी विदीर्ण कर देने वाली घटना है मन को। इस सच्चाई का जब खुलासा हुआ तो लिब्रांडू गैंग के नीचे से ज़मीन खिसक गई। सच्चाई ये थी कि अपने पति से लगातार झगड़े में रहती औरत बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी और उसने अपने बच्चों को डुबो करके मार दिया। मतलब उसके बच्चों की जो मौत हुई है वो भूख की वजह से नहीं हुई है, लेकिन यहाँ से ये पता लगता है कि जमाती नमाजी गैंग का जो कॉमरेडों के साथ में बना हुआ कॉकटेल है वो कितना भूखा है। आज इस कॉकटेल के ऊपर हम खास तौर पर बात करने वाले हैं। जब हमने बताया था कि सऊदी अरब के किंग सलमान ने वहाँ पर अनिश्चितकालीन लॉकडाउन की घोषणा कर दी है, वहाँ पर थूकने पर भी मौत तक की सज़ा है, वहाँ पर आप किसी भी प्रकार का ऐसा कोई काम नहीं कर सकते जिससे कि देश हित को कोई भी चोट पहुँचे। लेकिन वहाँ के लिए सभी एशियन मुस्लिम, हमारे भारतीय मुस्लिम भी बहुत खुश होते हैं और वो कहते हैं ये होती है व्यवस्था, ये होते हैं कड़े कानून। लेकिन वो असली मुसलमान है, यहाँ बैठे हुए नकली मुसलमान अपने देश के हित में जरा सा भी काम नहीं कर सकते हैं और जो अच्छा काम करते हैं उनको भी अपने आवरण में लेकर के गालियाँ दिवाने का काम कर देते हैं। इसी प्रकार से भारतवर्ष में कुछ नवबौद्ध भी हैं। उन नवबौद्धों की वजह से, उन नवबुद्धों की वजह से देश को काफ़ी पीछे जाना पड़ता है। लेकिन असली बुद्ध कहाँ रहते हैं? असली बुद्ध रहते हैं जापान में, म्यांमार में, श्रीलंका में। श्रीलंका में पिछले साल ईस्टर पर लगातार तीन धमाके हुए थे चर्चेज में। और आप क्या जानते हैं कि वहाँ के ईसाइयों ने आत्मघाती बम हमलावरों को माफ़ कर दिया है, लेकिन वहाँ के सिंघलियों ने उनको अभी तक माफ़ नहीं किया है क्योंकि वो असली बौद्ध हैं। कुछ लोग सिंघलियों को शायद नहीं जानते हैं, सिंघल प्रदेश कहा जाता है उसको। और जो आपने सुनी होगी कहानी रानी पद्मावती की, वो भी सिंघल प्रदेश की ही थी, श्रीलंका की ही थी। उन्होंने मुसलमानों को माफ़ नहीं किया था। उन्होंने वहाँ का पूरा कर्फ्यू लगा करके, मीडिया को डाउन करके अपने देश की कोई खबर बाहर नहीं निकलने दी और वही हशर किया जो म्यांमार में म्यांमार के वहाँ के बौद्धों ने किया था, अशिन विराथू ने किया था। और अब जब वहाँ पर लॉकडाउन हो रखा है, वहाँ पर चाइनीज़ वायरस से अभी तक तकरीबन पाँच मौत हुई हैं, जिसमें कि तीन तीन अरबी टट्टुओं की मौत हुई है, उनको दफनाया नहीं गया है, उनको जलाया गया है। वहाँ की स्वास्थ्य मंत्री पवित्रा ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि हम किसी भी अरबी टट्टू को दफनाएंगे नहीं, क्योंकि मानक है कि हम उसको कम से कम 10 फीट से अधिक गहराई के नीचे दफनाएं, लेकिन वहाँ पर पानी आ जाता है। सीपेज की वजह से वहाँ की जो शव है वो ऊपर आ सकता है, उसके जो अंश हैं वो गल करके ऊपर आ सकते हैं, इसलिए इनको जलाया जाना चाहिए। क्या आप जानते हैं कि वहाँ पर भी मुस्लिम कांग्रेस है, वहाँ के नेताओं ने भी इसका विरोध किया, लेकिन वो विरोध इतनी दबी हुई आवाज़ में है कि वो सिंघलियों की आवाज़ वहाँ की जो सरकार है उसकी आवाज़ के ऊपर नहीं जा सकते हैं। क्या आप सोच सकते हैं, समझ सकते हैं कि इस देश में पुलिस के ऊपर, डॉक्टरों के ऊपर थूकने, उनके ऊपर पत्थर चलाने, लोगों के ऊपर थूकने वाले, थूक करके सामान को बेचने वाले लोगों में सत्तावन देश होने का दम भरने वाले, सबसे अमीर राष्ट्र होने का दम भरने वाले, सबसे योद्धा कौम होने का दम भरने वाले ये अरबी टट्टू छोटे-छोटे देश श्रीलंका और म्यांमार के ऊपर क्यों नहीं बोल पाते हैं? क्योंकि औकात नहीं है। ये हमेशा से रहा है कि जब एक पीटता है तो दस भागते हैं। इतिहास इस बात का गवाह रहा है कि अरबी और अरबी टट्टू हमेशा पीठ पीछे वार करके ही जीते हैं, धोखे से वार कर कर ही जीते हैं, सामने से छाती पर वार करके आज तक नहीं जीत पाए हैं। श्रीलंका ने जिस प्रकार से, जिस प्रकार से म्यांमार ने, म्यांमार की तो आपको घटना भी नहीं पता पड़ी होंगी, जिस प्रकार से इन दो देशों ने एशिया में अपना पूरा दबदबा दबा करके रखा है, बना करके रखा है, अरबी टट्टुओं को उनकी हैसियत में रखने के लिए, वो काबिल तारीफ़ है, वो अनुकरणीय है। श्रीलंका में जिस प्रकार से इनके आतंक को दिन प्रतिदिन बढ़ते हुए हम लोगों ने देखा है, हो सकता है कि ईसाइयों और अरबी टट्टुओं की कुछ साठगांठ हो। ईस्टर पर होने वाले इतने खतरनाक बम धमाकों के बाद वो उनको माफ़ कर सकते हैं, क्योंकि ये उनका अपना खुद का भाईचारा है, ये खुद का उनका नेक्सस है यहाँ से हिंदू और बौद्धों को समाप्त करने का। लेकिन बौद्धों का इससे कोई भी समझौता नहीं है। आपने देखा होगा भारतवर्ष में भी बहुत सारे छद्म दलित बने बैठे हैं, वो अभी तक पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से आने वाले दलितों के पास मिलने के लिए नहीं गए हैं। उनकी खुद की राजनीति चमक रही थी, बीच में ये वायरस आ गया, आजकल वो सारे के सारे दुब के बैठे हैं। यहाँ पर भारतवर्ष में कुछ बौद्ध भी हैं जो अपने आप को कहते तो बुद्ध के समर्थक हैं, उनके अनुयायी हैं, लेकिन उनके काम वैसे नहीं हैं। मैंने जिस प्रकार से आपको बताया था कि जो असली मुसलमान है और नकली मुसलमान है उनमें जो फ़र्क है वही सेम टू सेम असली बुद्ध और नकली बौद्धों में भी है।
आप All India Muslim Personal Law Board की एक पोस्ट को पढ़िए, देखिए जरा। इसमें अबू दाऊद की एक हदीस का हवाला देकर के मोहम्मद साहब की तरफ से एक आयत कहलवाई जा रही है, बताई जा रही है और उसमें बताया जा रहा है कि क़यामत कभी नहीं आएगी। क़यामत तब तक नहीं आएगी जब तक हमारे कबीले के लोग, जो हमारी नस्ल के लोग हैं, ईमान वाले लोग हैं, वो जब तक कि मुशरिकों के साथ, मुशरिकीन जिनको कहते हैं, उनके साथ में मिल कर के बहुदेववादियों की तरह ही मूर्ति पूजा शुरू नहीं कर देंगे। क्या आप जानते हैं कि जो बुत परस्ती है, बुत शब्द कहाँ से आया है? बुद्ध से। आज भारतवर्ष में अपने आप को नास्तिक मानने वाले और कहने वाले तथाकथित बौद्ध, नव बौद्ध कहते हैं कि हम तो भाई नास्तिक हैं, हम आस्तिक नहीं हैं। लेकिन बुद्ध के जो बुत थे, यानी कि उनकी जो मूर्तियां थी, उनको ध्वस्त करने का काम सबसे पहले बौद्ध समाज का नरसंहार करके ही अरबी टट्टों ने की थी। आज यदि वो अपने आप को नास्तिक कहें भी तो भी उनकी आस्था कहीं ना कहीं बुद्ध की मूर्ति में तो है ही, उनकी आस्था कहीं ना कहीं अंबेडकर की मूर्ति में तो है ही, जिसको हटाए जाने पर वो खून खराबा तक कर देते हैं। अबू दाऊद की ये आयत उन नवबौद्धों के लिए ही है। वो इस बात को समझ जाएं कि वो भले ही नास्तिक हों, लेकिन वो मूर्तियों में तो विश्वास रखते हैं। यदि वो मूर्तियों में विश्वास नहीं रखते हैं, यदि वो हंसते हंसते अरबी टट्टुओं के पीछे खड़े होकर के, तोप के पीछे खड़े होकर के बुद्ध के जो बुत हैं उनको उड़ता हुआ देखकर खुश हो सकते हैं, तो शायद वो बच सकते हैं। अन्यथा उन्होंने कह दिया है कि क़यामत कभी नहीं आएगी, क्योंकि ऐसा भी कभी नहीं होगा। मेरी उम्मा के लोग, मेरी उम्मत के लोग कभी भी बहुदेववादियों, मिश्रकीन, मुशरिकों के साथ नहीं जाएंगे। क्या आप इससे All India Muslim Personal Law Board का ये दावा समझ सकते हैं? यह पोस्ट जो हर जगह सोशल मीडिया पर प्रचारित और प्रसारित की जा रही है, इसकी टाइमिंग को समझ सकते हैं? बिल्कुल आपको ये बात समझनी चाहिए। मुशरिकीन इस देश के बहुदेववादी या मूर्ति पूजक आज क्या कर रहे हैं? आप लोगों के अंदर जो विश्वास है कि हम इस वायरस को हरा सकते हैं, हम अपने देश से जितने भी घुसपैठिए उनको भगा सकते हैं, घुसपैठी वायरस को भी भगा सकते हैं, बाहर से आने वाले अपने भाई बंधुओं को देश के अंदर ला सकते हैं। आप लोगों के ऊपर से विश्वास उठाने के लिए All India Muslim Personal Law Board अपनी एक आयत का हवाला देकर के कहता है कि आप लोगों को इन लोगों के साथ में जो मुशरिक हैं, मुशरिकीन हैं, उनके साथ में नहीं जाना है। जो बहुदेववादी हैं, जो मूर्तियों पर विश्वास रखते हैं, उन लोगों के साथ नहीं जाना है।
क्या आप समझ नहीं सकते कि वो कौम वो अरबी टट्टू जो इन हिंदुओं और बौद्धों से सारे काम विपरीत करते हैं, वो लोग यहाँ पर आपके विपरीत भला क्यों नहीं जाएंगे? वो बौद्ध जो अपनी चिताओं को जलाते हैं ना कि दफनाते हैं, यहाँ भारतवर्ष में अपने आप को नास्तिक कह करके मुसलमानों का सबसे बड़ा हमदर्द कहने वाले लोग अपने शव को कब दफनाना शुरू करेंगे? हमें यह प्रश्न करना होगा, हमें यह प्रश्न करना चाहिए। इस तरीके के दोगलेपन और भी बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि जो असली औरत होती है वो सामान्य रहती है, जैसे कि अरब के मुसलमान, जैसे कि श्रीलंका, म्यांमार और जापान के बौद्ध। लेकिन जो दोगले होते हैं, बने हुए होते हैं, चाहे उनमें भारतीय अरबी टट्टू हों, चाहे भारतीय नवबौद्ध हों, वो हमेशा ज़्यादा ठुमक करके, ज़्यादा छमक छमक कर करके चलते हैं। ऐसे लोगों से हमेशा सावधान रहना चाहिए। आपको ये वीडियो कैसी लगी, आप इस वीडियो के अंत में कमेंट करके अवश्य बताएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, उन तक शेयर करें। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।